प्यारे बच्चों, आपको बड़ी समस्या होती है कि रेखांकित अंश की व्याख्या क्या कैसे करें। तो आज हम पूरा का पूरा इस वीडियो में आपको रेखांकित अंश की व्याख्या ही बताएँगे कि आपको कैसे करनी है। पूरे यहाँ पर पाँच अंक आपको मिलने वाले हैं, पाँच नहीं मतलब चार अंक मिलने वाले हैं आपको, चार अंक मिलेंगे यहाँ पर पूरे के पूरे, ठीक है। चार अंक पूरे के पूरे यहाँ पर मिल जाएँगे आपको, क्योंकि दो अंक की एक रेखांकित गद्यांश की होती है और दो अंक की padyansh की होती है। तो पूरे के पूरे चार अंक का काम आपका हो जाएगा, कोई नंबर काट नहीं पाएगा अगर आप ऐसे लिखेंगे तो। सबसे पहले आपको देखना है gadyansh, ठीक है। gadyansh कहाँ है? यहाँ पे आया पहला gadyansh. मान लो ये पहला gadyansh है कि दिए गए gadyansh पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इसी में एक प्रश्न होता है कि रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। यहां पर देखिए ये घा वाला प्रश्न है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, ठीक है। अब यहां पर जो अंश यहां रेखांकित है, यद्यपि बाह्य रूप की दृष्टि से संस्कृति के ये बाहरी लक्षण अनेक दिखाई पड़ते हैं, किंतु आंतरिक आनंद की दृष्टि से उनमें एक सूत्रता है। इतनी, इतना अंश रेखांकित है और इसी की, इतने की ही, इन्हीं दो लाइनों की ही व्याख्या आपको करनी है, दुनिया भर का नहीं लिखना है, शॉर्टकट रूप में लिखना है। तो सबसे पहले आप क्या काम करेंगे कि आप रेखांकित अंश की व्याख्या gadyansh की देखिएगा। सबसे पहले आप यहां पर संकेत डाल देंगे, ठीक है, संकेत डालेंगे। संकेत में क्या लिखेंगे? संकेत में उतना लिखेंगे जितना आपको रेखांकित अंश की व्याख्या, जैसे यद्यपि बाह्य रूप की दृष्टि से और यहाँ पर एक सूत्रता है, तो आपको यहाँ पर यद्यपि बाह्य डॉट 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 एक सूत्रता है, ऐसा संकेत आप लिख देंगे, ठीक है। और ये जरूरी भी नहीं है, लेकिन लिख देंगे तो बहुत अच्छा होगा, ठीक है, लिख देंगे तो बहुत अच्छा होगा। फिर आप हेडिंग डाल देंगे रेखांकित अंश की व्याख्या। Exam में आपको ब्लू और ब्लैक पेन का ही यूज करना है, ब्लू और ब्लैक पेन का ही यूज करना है। दुनिया भर के पेन जैसे मैंने यहाँ पर आकर्षण के लिए कर दिए हैं, आप मत करना, मुझे तो समझाना था तो आपको कई पेन का प्रयोग किया है, लेकिन आपको केवल क्या करना है, आपको केवल ब्लू और ब्लैक पेन का ही यूज करना है। तो रेखांकित अंश की व्याख्या, और स्केच ले जा सकते हैं, बस स्केच ऐसा हो कि छपे ना इधर से उधर, ठीक है, इधर से उधर छपे ना बस। तो इंटरमीडिएट वालों के लिए है ये कक्षा बारह के लिए, ठीक है। और आप लोग मेरी बात माने तो एक बार शेयर कर दीजिए, हाई स्कूल के लिए मैं पुनः बता दूंगा। तो रेखांकित अंश की व्याख्या हेडिंग डालेंगे, फिर यहां से शुरू करेंगे, यद्यपि बाह्य रूप के दृष्टि से ये संस्कृत के बाहर ही लिख, लेकिन आप इससे पहले थोड़ा सा लिखेंगे कि प्रस्तुत रेखांकित अंश में वासुदेव शरण अग्रवाल जी कहते हैं कि, इतना आपको हर एक व्याख्या में कर लेना है रेखांकित अंश की, कि प्रस्तुत रेखांकित अंश में, और यहाँ पर आपको लेखक का नाम डाल लेना है, ठीक है। ये लेखक का नाम हमेशा डालिएगा। कलर आपको चेंज करने की आवश्यकता है नहीं, वैसे अगर ब्लैक से लिख देंगे लेखक का नाम तो भी कोई दिक्कत नहीं है। रेखांकित अंश में, प्रस्तुत रेखांकित अंश में वासुदेव शरण अग्रवाल जी कहते हैं कि यद्यपि बाहरी रूप सौंदर्य की दृष्टि से हमारे राष्ट्र भारत की, तो यहाँ पर बना के कैसे लिखना वो हम आपको बता रहे हैं कि आप रटे ना हो फिर भी व्याख्या कर देंगे, व्याख्या रटने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ आप लिखेंगे यद्यपि बाह्य रूप की दृष्टि से संस्कृत के ये बाहरी लक्षण अनेक दिखाई पड़ते हैं। तो अब यहाँ थोड़ा चेंज है, यद्यपि बाहरी रूप सौंदर्य की दृष्टि से, थोड़ा सा चेंज कर दिया, रूप सौंदर्य की दृष्टि से हमारे राष्ट्र भारत की संस्कृति के उपर्युक्त अनेक लक्षण दृष्टिगोचर होते हैं। उपर्युक्त कौन से? साहित्य, कला, नृत्य, गीत, ये पहले कहा जा चुका है इसलिए कह दिया, ठीक है। दृष्टिगोचर होते हैं। तो भाषा बदल दी हमने, मतलब हमने शब्द एक आध जोड़ के भाषा बदल दी, तो क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है, भाषा बदल दी है। यही रेखांकित अंश की व्याख्या में करना होता है। व्याख्या में हमेशा अपनी भाषा दी जाती, अपनी भाषा में ही व्याख्या की जाती है, ठीक है। फिर लिखेंगे किंतु यदि हम आंतरिक आनंद की दृष्टि से देखेंगे, फिर कहता है यहाँ पर किंतु आंतरिक आनंद की दृष्टि से उनमें एक सूत्रता है, तो आप थोड़ा बढ़ा के लिखेंगे कैसे, किंतु यदि हम आंतरिक आनंद की दृष्टि से देखेंगे तो उनमें एक सूत्रता, एकता व अखंडता के दर्शन होंगे। तो ये आपका हो गया रेखांकित अंश की व्याख्या। चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहां से। ये थी आपकी gadyansh की। अब हम बता दें आपको काहे की padyansh की, ठीक है। ये समझ में आया? चलो अब padyansh की कैसे करना है। सबसे पहले यहां देखो ये आ गया चौथे नंबर पे padyansh, ठीक। padyansh में अब कहें सभी ये हाय विरुद्ध विधाता है पुत्र पुत्र ही रहे कुमाता माता, तो इसकी व्याख्या कैसे करनी है बताओ। फिर वही अपनाएंगे, वही काम करेंगे कि यहां पर रेखांकित अंश में देखिएगा कि संकेत डाल लेंगे थोड़ा सा कि अब कहें, ताकि पता चल जाए कि मतलब कौन सा बच्चा कितने कितना कर रहा है, कौन सा अंश रेखांकित है, ठीक। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या हेडिंग डालेंगे और लिखना चालू कर देंगे। क्या लिखेंगे आप कि प्रस्तुत रेखांकित अंश में मैथिली शरण गुप्त जी कहते हैं, वही वही लेखक का नाम मैथिली शरण गुप्त जी कहते हैं, ये लेखक का नाम है, ठीक है। मैथिली शरण गुप्त जी कहते हैं, ये लेखक का नाम है कि कैकेयी पश्चाताप की अग्नि में जलती हुई राम के सामने, ठीक है, कौन? कैकेयी। कैकेयी की बात है ना इन अंशों में, तो उसका भी थोड़ा सा परिचय देंगे। तो कैकेयी क्या कह रही है यहाँ पर? कैकेयी राम से उस सभा में कह रही है राम के सामने की है, अब तो अब विधाता हमारा भाग्य के विरुद्ध हो गया है और पुत्र, अब लोग यही कहेंगे कि पुत्र तो पुत्र ही रहेगा, माता हमेशा कुमाता ही रहेगी, यानी माता का नाम हमेशा कुमाता हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कैसे लिखेंगे आप कि प्रस्तुत रेखांकित अंश में मैथिली शरण गुप्त जी कहते हैं कि कैकेयी पश्चाताप की अग्नि में जलती हुई राम के सामने बैठी हुई सभा मध्य कहती है कि विधाता के विपरीत हो जाने पर, विपरीत हो जाने पर हाय, अब सब यही कहेंगे कि पुत्र तो पुत्र ही रहा, परंतु अब माता कुमाता ही रहेगी। ठीक है, इतनी बात आप लिख देंगे। तो इसकी भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए padyansh की। तो हमने आपको बता दिया कि gadyansh और padyansh के रेखांकित अंश की vyakhya kaise करनी है। सेम ऐसे ही कीजिएगा तो आपको पूरे के पूरे दो, इसमें दो नंबर और दो नंबर यानी चार नंबर मिल जाएंगे आपको। चार अंक के gadyansh और padyansh, ये gadyansh का भी दो नंबर होता है और ये padyansh का भी दो नंबर का प्रश्न होता है। तो ये चार अंक आपको मिल जाएंगे। चार अंकों के लिए आपको कहीं नहीं जाना है, ठीक है, इन चार अंकों को ले ही लेना है, ठीक है। तो इन चार अंकों को कदापि मत छोड़िएगा, ऐसे सही सही लिखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।